घर में खुशियां नहीं मिलती है, टेंशन सी रहती है, तो आज से शुरू कर दें ये आठ काम। नंबर एक, बृहस्पतिवार के दिन पीले कपड़े पहनना व पीला फल खाना शुरू कर दें और हरी वस्तुओं से दूरी बना लें। वहीं बुधवार के दिन हरी वस्तु खानी चाहिए, लेकिन पीली वस्तु से दूरी बना लेनी चाहिए। ऐसा करने से घर में शांति व समृद्धि बढ़ती है और खुशियां आती हैं। नंबर दो, रात को सोने से पहले रसोई घर में बाल्टी में पानी भरकर रख दें। इससे कर्ज से शीघ्र मुक्ति मिलती है और यदि बाथरूम में बाल्टी में पानी भरकर रखेंगे तो जीवन में उन्नति के मार्ग में बाधा नहीं आएगी और घर में खुशियां आने लगेंगी। नंबर तीन, घर में महीने में एक बार किसी भी शुक्रवार के दिन मिश्री युक्त खीर जरूर बनानी चाहिए और उसको परिवार को एक साथ इकट्ठे होकर खाना चाहिए। सबसे पहले खीर घर की सबसे बुजुर्ग महिला को दें। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी की जल्दी कृपा होती है और घर में खुशियाँ बढ़ती हैं। नंबर चार, सूर्यास्त के समय किसी को भी दूध, दही या प्याज मांगने पर भी ना दें। इससे घर की बरकत खत्म हो जाती है और खुशियां खत्म होने लगती हैं। और साथ ही कभी भी घर की छत पर अनाज या बिस्तर ना धोएं, लेकिन आप इनको सुखा सकती हैं। नंबर पाँच, रात में भूल कर भी झूठे बर्तन ना छोड़ें। ऐसा करने से घर में हानि होती है। साथ ही ध्यान रखें कि जब पूरा परिवार बाहर जा रहा हो तो एक साथ ना निकलें, आगे पीछे जाएं। इससे यश की वृद्धि होती है, समाज में आपका मान सम्मान बढ़ता है और खुशियां भी बनी रहती हैं। नंबर छः, रसोई घर का निर्माण दक्षिण पूर्व दिशा में होना चाहिए, क्योंकि इससे परिवार के स्वास्थ्य और सुख में वृद्धि होती है। ब्रह्मा स्थान घर के केंद्र में कोई फर्नीचर नहीं होना चाहिए। नंबर सात, घर का मुख्य द्वार पूर्व या उत्तर दिशा में होना चाहिए, क्योंकि इससे घर में खुशियां लाने वाली सकारात्मक ऊर्जा आकर्षित होती है। पूर्व और उत्तर खंड के इन हिस्सों को बहुत शुभ कहा जाता है, क्योंकि यही वह स्थान है जहां से घर में सकारात्मक प्रवेश करती है। इसलिए इन जगहों को हमेशा साफ रखना चाहिए। नंबर आठ, घर के पूर्वी भाग में खिड़कियों की संख्या अधिकतम होनी चाहिए, जबकि घर के पश्चिम भाग में खिड़की की न्यूनतम संख्या होनी चाहिए। ऐसी ही और जानकारी के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।